हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल The Exam helper में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि देखिए दोस्तों, आपका एसएससी जो mts है 2021 का जो रिजल्ट था वो कल की डेट में यानी कि 14 मार्च को आपका रिजल्ट जो है अपडेट कर दिया गया था। साथ ही साथ आपकी जो फाइनल आंसर की थी वो भी आपकी अपडेट हो चुकी थी। मैंने आपको अपडेट भी दी थी कि आपका रिजल्ट वगैरह फाइनल आंसर की वगैरह आ चुकी है, चेक करिए। बट हो क्या रहा था दोस्तों, कल साइट जो है इतनी बिजी थी दोस्तों, इतनी बिजी थी कि जो आपने अपना लॉगिन आईडी किया होगा उसमें, और यहाँ पर चार सेक्शन आपको देखने को मिलेंगे फॉर्म वगैरह का इस तरीके से, यहाँ पर रिजल्ट और आंसर की दिख रहा होगा। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक कर रहे थे रिजल्ट या मार्क्स पे, तो वो ओपन ही नहीं हो रही थी वो चीज़, क्योंकि कल इतना ज़्यादा ट्रैफिक था दोस्तों, इतना ज़्यादा ट्रैफिक था कि वो वेबसाइट ओपन नहीं हो रही। फिर ये रात में कहीं जाके नौ या दस बजे मैंने चेक की थी तो सही से साइट चेक चल रही थी। तो I hope आपने अपने मार्क्स जो है चेक कर लिए थे, क्योंकि रिजल्ट कल ही आ चुका था इसका, ठीक है। और उसमें आपको पता चल गया होगा कि अपने रॉ मार्क्स कितने थे, आपके नॉर्मलाइज्ड मार्क्स कितने हुए, आप पास हुए, फेल हुए, किस किस स्टेज में आप स्टेट में आपने क्वालिफाई किया है, तो सारी ही जानकारी आपको उसके माध्यम से मिल चुकी होगी। दोस्तों आप कमेंट के माध्यम से बताना कि आपके रॉ मार्क्स कितने थे, नॉर्मलाइज्ड मार्क्स कितने आए, पास हुए हैं, फेल हुए हैं, सारी ही डिटेल में आप बता बताना, ठीक है। तो चलिए, और अगर बात करें आपका, देखिए ये वाला रिजल्ट तो आ चुका है। अब बहुत से स्टूडेंट का दोस्तों इंतजार है कि इसका tier 2 कब होगा, tier 2 exam कब होगा, tier 2 exam कैसे होता है, इसमें कौन-कौन सी बुक्स हमें पढ़ना पड़ेंगी, ऐसे के लिए क्या करें, लेटर के लिए क्या करें, किस टाइप के लेटर आते हैं, किस टाइप के ऐसे आते हैं, पूरी ही डिटेल में अभी इस वीडियो में बात करने वाला हूँ। तो पूरा वीडियो को ध्यान से देखिएगा। और दोस्तों चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का बटन दबा दीजिएगा, क्योंकि हमारे माध्यम से आपको एसएससी की जितनी भी पोस्ट होती है उसके रिगार्डिंग जानकारी और जीके जीएस की तैयारी कराई जाती है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, जैसा कि कल आपका रिजल्ट आ चुका है और काफ़ी स्टूडेंट ऐसे थे जिनका सिलेक्शन हुआ था और काफ़ी स्टूडेंट ऐसे थे जिनका जो सिलेक्शन है वो नहीं हो पाया था। तो दोस्तों आपको निराश नहीं होना है दोस्तों, जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ और जिनका हो गया उनको मेरी तरफ से बेस्ट ऑफ लक। बट आपको जो है होप नहीं आ रही है, क्योंकि दोस्तों ये आपका हो सकता है कहीं ना कहीं कमी रह गई होगी, तो हम उसे आगे आने वाले जो एग्जाम है उसमें दूर करेंगे। तो दोस्तों उसके लिए देखिए हमने क्या करा है, आपके लिए हम Ssc mts की न्यू वैकेंसी आने वाली है, इसका जो नोटिफिकेशन है वो 22 मार्च को एक्सपेक्टेड है। दोस्तों इसके रिगार्डिंग मैं आपको फुल डिटेल में बताऊंगा कि Ssc mts के न्यू नोटिफिकेशन में क्या क्या चीज़ें बताई गई हैं। साथ ही साथ उसके लिए हम जीके जीएस की क्लासेस भी स्टार्ट करेंगे और आपने chsl का भी फॉर्म भरा होगा तो इसके लिए भी हम जीके जीएस की क्लासेस स्टार्ट करेंगे, तो उसके लिए जो है आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। और यह हमारा देखिए टेलीग्राम चैनल है, इसको भी ज्वाइन कर लेना, क्योंकि हम यहाँ पर काफ़ी सारा अपडेट देते हैं, पीडीएफ्स वगैरह यहीं पर आपको प्रोवाइड होती हैं। अगर आपका कोई भी पर्सनल डाउट है, अभी जैसे रिजल्ट आया, रिजल्ट के रिगार्डिंग कोई डाउट है, तो आप हमें इंस्टाग्राम इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। और जो हमारा यूट्यूब चैनल है सब्सक्राइब किया, सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कर देना, ठीक है। ये हमारा टेलीग्राम है The Exam helper और इंस्टाग्राम भी The Exam helper के नाम से ही है, ठीक है। चलिए अब दोस्तों हम देख लेते हैं कि tier 2 exam कब होगा, ठीक है, और उसके लिए बेस्ट बुक क्या है, ठीक है, और न्यू वैकेंसी के बारे में मैंने बताई दी आपको। चलिए तो tier 2 exam की दोस्तों यदि हम बात करें, और दोस्तों कल क्या हो रहा था कि आपका जो रिजल्ट आया था ना दोस्तों, रिजल्ट, तो बहुत सारे कैंडिडेट्स के कमेंट में जवाब आए कि सर जो है मतलब मेरा जो है सर लिस्ट में तो नाम है और पर मेरी जो स्टेट है उसका जो कट ऑफ है और जो मैंने मार्क्स देखे हैं उसका कट ऑफ अलग अलग है, यानी कि मैं कट ऑफ पार नहीं कर पाया हूँ मेरी स्टेट का, तो फिर भी मेरा लिस्ट में नाम क्यों है? तो दोस्तों इसका मतलब ये है कि आपने अपनी स्टेट में क्वालिफाई नहीं किया। आपने जब फॉर्म भरा था तो वहाँ पर सभी स्टेट आपको भरना थी ए बी सी डी करके इस टाइप से, तो हो सकता है आपकी स्टेट में आपका नाम नहीं आया था, बट हो सकता है जो अदर स्टेट है वहाँ का कट ऑफ कम गया था और वहाँ आपका सिलेक्शन हो गया था, ठीक है। तो इस आधार पर जो है आपका रिजल्ट आया था। आप देखना आपका जो मार्क्स आया उसमें नीचे लिखा हुआ ए बी सी डी करके इस टाइप से कि आपने किस किस स्टेट में, किस किस राज्य में आपने क्वालिफाई किया, ठीक है। तो ये हो गया आपका सोल्यूशन। बात करें टीयर टू एग्जाम की दोस्तों, तो टीयर टू एग्जाम देखिए आपका, अगर बात करें कि जो है दो से तीन महीने के अंदर, मैक्सिमम बता रहा हूँ, इससे ऊपर नहीं लेगी एसएससी, दो से तीन महीने के अंदर आपका जो है एग्जाम वो करा लेगी, ठीक है। तो आप बिल्कुल तैयार हो जाइए, बिल्कुल आपका दो से तीन महीने में एग्जाम होने वाला है दोस्तों। आज की डेट से बता रहा हूँ, मार्च हो गई है, अप्रैल, मई, मई के एंड में या जून के फर्स्ट वीक में आपका एग्जाम बिल्कुल डेफिनेट हो सकता है दोस्तों। जैसे ही इसकी कोई अपडेट आई मैं आपको तुरंत जो है बता दूंगा। और दोस्तों इसके लिए अगर बेस्ट बुक की बात करें कि जो है बेस्ट बुक क्या होंगी, क्या फॉर्मेट रह, क्या फॉर्मेट रहता है ऐसे का, बेस्ट बुक क्या है, किस टाइप से हमें ऐसे लिखना होता है, कौन कौन से ऐसे पूछे जाते हैं, पूरी ही डिटेल में जानकारी दूंगा। इसका वीडियो आपको कल या परसों आपको देखने को मिल जाएगा, तो उसके लिए जो है आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों। और ये मैंने बता दिया कि हम आगे आने वाले वीडियोज़ में आपके लिए जीके जीएस की क्लासेस वगैरह चलाने वाले हैं, तो उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों इतना ही था, मैंने सारी ही डिटेल में आपको बता दिया कि क्या क्या चीज़ें होने वाली है, टीयर टू कब होगा, रिजल्ट आ चुका है वगैरह। बेस्ट बुक मैं बता रहा हूँ, कल आपको पूरी डिटेल में जानकारी दे दूंगा, तो उसके लिए जो है आप चैनल को सब्सक्राइब कर लिए। चलिए दोस्तों इतना ही रखते हैं इस वीडियो में, बाकी मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक लीजिए हिंद, जय भारत।